Hello everyone, welcome to your channel with me Namrata on make it simple. तो आज हम विटामिन b complex को आगे कंटिन्यू करते हुए हम विटामिन B6 जो है Pyridoxine को सिंप्लीफाई करेंगे। जिन्होंने वीडियो देखा है उन्हें पता है, अगर जिन्होंने नहीं देखा है तो आपको हमारे पुराने वीडियो के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, ऊपर आई बटन में मिल जाएंगे, या फिर जब हमारे चैनल पे आप विजिट करेंगे तो वहां प्लेलिस्ट में या फिर वीडियोस में आपको सभी चीजें ऑर्गेनाइज वे में मिल जाएंगी। तो प्लीज चेक करना ना भूलिएगा, सीरीज में पढ़ेंगे तो समझना आसान होगा। तो फिर चलिए हम अपना सिंप्लीफिकेशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम उसकी प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। तो विटामिन B6 जैसा कि हमने बताया इसे क्या कहते हैं, Pyridoxine, ठीक है। और इसके प्रॉपर्टीज हम देख लेते हैं सबसे पहले। तो सेम चीज, वाटर सॉल्युबल है भाई, ठीक है। डेरिवेटिव्स ऑफ पायरिमिडिन, पायरिमिडिन के डेरिवेटिव्स है, ठीक है। Pyridoxine plus folic acid plus cobalamin यानी विटामिन बी ट्वेल्व, आगे हम पढ़ेंगे फॉलिक एसिड को भी पढ़ेंगे, विटामिन बी ट्वेल्व जिसे हम कोबालामिन कहते हैं उसको भी पढ़ेंगे। तो विटामिन B6 ये folic acid vitamin B eleven है, ठीक है। तो B six, B six, B eleven और बी ट्वेल्व यानी Pyridoxine, फॉलिक एसिड और कोबालामिन, ये तीनों मिलके हमारी बॉडी में मतलब ब्लड में आयरन के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करते हैं। आ रही है बात समझ में? इतनी इंपॉर्टेंट विटामिन है ये। आयरन की एब्जॉर्प्शन में vitamin B six, eleven and twelve ये तीनों मिलके हेल्प करते हैं बॉडी में आयरन के एब्जॉर्प्शन में, अपटेक में। It is active in the formation of red blood cells. Red blood cells के फॉर्मेशन में ये एक्टिव रोल प्ले करता है। Important for good functioning of the nervous system. Nervous system जितने भी विटामिन बी है ना सबको लेके चलिए कि भाई वो नर्वस सिस्टम के लिए तो इंपॉर्टेंट ही है, ठीक है। And they are active in the amino acid metabolism, ठीक है। अमाइनो एसिड के मेटाबॉलिज्म में ये एक्टिव रहता है और साथ ही नर्वस सिस्टम के फंक्शनिंग को अच्छा रखता है, ठीक है। इसके बाद है helps to protect against cancer. Cancer के अगेंस्ट, अ, प्रोटेक्ट करने में हेल्प करता है। Rise the immune system, immune system को बढ़ाने में हेल्प करता है। डिफिशियंसी देख लेते हैं भाई, रेड ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन करता है तो उसकी कमी होगी तो एनीमिया तो होगा ही, ठीक है। नर्व इलनेस होगा क्योंकि ये नर्वस सिस्टम को अच्छा रखता है। उसके बाद स्किन प्रॉब्लम्स, ठीक है, ये सारी डिजीज हो सकती हैं अगर विटामिन B6 की deficiency हो, कमी हो तो। अब टॉक्सिसिटी देख लेते हैं कि भाई जो इसका प्रॉपर अमाउंट है इससे अगर ज्यादा हुआ तो क्या होगा, कम हुआ तो क्या होगा, ठीक है। कम होने वाला तो हमने देख लिया है, ज्यादा अगर हुआ तो कितना टॉक्सिक है ये, कितना हार्मफुल है। तो जो विटामिन B6 है इसकी जो अमाउंट है वो है 200 mg पर डे। अगर इससे ज्यादा हुआ तो फिर ये पॉइजनस हो सकता है, ठीक है। इसका हायर डोज लेने से क्या-क्या होती है, सीरियस डैमेज ऑफ नर्वस, ठीक है, नर्वस सिस्टम को सीरियस डैमेज पहुंच सकता है अगर हमने इसके प्रॉपर अमाउंट से ज्यादा, आ, डोज लिया तो। अब हम देख लेते हैं सोर्सेस क्या खाएं जिससे हमारे बॉडी में B6 की कमी ना हो। तो वेजिटेबल्स तो लें, फ्रूट्स लें, potatoes, bananas, whole grain products, milk, egg, nut, fish and meats, ठीक है। तो ये सारी चीजें लेने से विटामिन B6 की कमी हमारे बॉडी में नहीं होगी। साथ ही इसका Molecular Structure देख लेते हैं, C eight H eleven N O three, ठीक है, और ये है इसका Molecular Structure. तो आई होप आपको हमारे ये सिंप्लीफिकेशन पसंद आया होगा। अगर वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आए, हेल्पफुल लगे तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें, तभी जब हम वीडियो डालेंगे तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेंगे, अदरवाइज वीडियो मिस हो सकती है। Thank you so much for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में जहां पे हम अगले, अ, विटामिन बी को सिंप्लीफाई करेंगे जो है बायोटिन।